ओम्हा शिवाय गुरुवे सचिदानन्द मूर्थै निष्प्रपंचाय शांताय निरालन बायते जुसे ध्यान मूलं गुरूर मूर्तिति, पूजा मूलं गुरूर पदद। मंत्र मूलं गुरूर वाक्यं, मोक्ष मूलं गुरूर क्रपा परंपूजिने श्रीश गुरुदेव महराज स्वरू माता जी देवी ज्यानेश्वरी गुस्वामी जी द्वारा संपूर्ण शिश्यों के नाम सुन्दर संदेश भक्तों प्रत्यक मनुष्य के मोक्ष का मार्ग है सत्गुरू जो की सत्यरूपी नाम में अपने हृदय प्रिये शिश्यों को बिठा कर स्वयम ही उस सत्यरूपी नाम के खिवया बन जाते हैं और अपने शिश्यों को इस माया रूपी संसार साहर से पार उतार कर मुक्ष की गती प्रदान कराते हैं एवं अपने सद्भक्तों को ईश्वर के साक्षात कार करा कर ईश्वर के ही स्री चरफ अनुरागी बना देते हैं लेकिन यह सुन्दर और ईश्वर प्राप्ति की सटीक जानकारी हमारे मन मस्तिस्क में स्वयम ही नहीं उपजती है जब तक हमारे जीवन में स्री शत्वरू की प्राप्ति नहीं हो जाती तब तक हमारा आज्यान अधूरा और कच्चा ही रह जाता है हमारे मानव जीवन के मूल रहष्यों को जानने के लिए पूर्ण ब्रह्म्रम सुरूप स्रीश गुरुदेव के शरण में हमें जाना ही आवश्यक होता है क्योंकि परमात्मा प्राप्ती का सच्चा और सरल्व मार्व है शद्गुदेव जो की इस भाव सागर से पार लगाकर इश्वर तक सरल्वता से हमें पहुचा देते हैं इसलिए तो भगवान के अनन्य भगत बस यही कहते हैं इस भाव सागर से पार उतरने को सब गुरु का एक इशारा ही काफी है और मजधार फसी जिसकी नईया उन्हें केवल सब्सकुरु का एक साहरा ही काफी है बुली सब्सकुर देव महराज की जन उमापति महादेव की जन